आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक जटपट पहुचाने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान देश की राजधानी दिल्ली में ठंड और कोहरे का प्रोकोप अब तेजी से बढ़ने लगा है वहीं पच्चिमी विक्षोग की सकरीता के कारण सर्ध हवाय चल रही है जिससे अब कप कपी भी छूटने लगी है बौसम विभा के अनुसार इस हफते के अंध तक पारा और गिरने से ठंड में बढ़ातरी होगी और इसके साथ भी ठिटूरन भी बढ़ेगी गुरुवार को अधिक्तम तापमान समानने से 3 डिगरी कम 19.8 डिगरी सेल्सियस और नियुंतम तापमान समानने के बराबर 8.7 डिगरी सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया दो दिसंबर के बाद ये दूसरी बार है जब अधिक्तम तापमान 20 डिगरी सेल्सियस से कम दर्जुआ है वहीं हवा में नमीक अस्तर 51 से 55 फीजदी रहा दूप नहीं निकलने की वज़ा से लोगोंने दिन में ठंड भी महसूस की मौसम विबा के अनुसार आज यानि शुकरवार को दिल्ली में अधिक्तम पारा 20 डिगरी सेल्सियस और नियुंतम पारा 8 डिगरी सेल्सियस तक रहने का अनुमान जताया गया है वहीं आज दिन में धूप निकलने की संभावना है हाला कि इस दोरान कोरे का भी असर रहेगा कल से नियुंतम पारा 6 डिगरी सेल्सियस तक पहुंच जानने की संभावना है गौरतलब है कि बीतर अभीवार को नियुंतम पारा 6.4 डिगरी सेल्सियस तक पहुंच गया था जो कि इस सीजन का सबसे कम नियुंतम तापमान था वही नौइडा में आज अधिकतम तापमान 20 और नियुंतम तापमान 12 डिगरी सेल्सियस रह सकता है यहां भी धूप निकलने की संभावना जाहिर की गई है तो वहीं दूसरी तरफ गुरुग्राम में आज अधिकतम तापमान 20 और नियुनतम तापमान 8 डेगरी सेल्सियस रहने का अनुमान है वहीं दिल्ली में प्रोदूशन से परेशानी अभी भी जारी है सफर के अनुसार दिल्ली का एर कॉलिटी इंडेक्स यानि की एक किवाई आज 17 दिसंबर को 366 दर्ज किया गया है जो की बहुत खराब शेडीने है वहीं नौयडा की वायू गुर्वत्त सूंचकाग भी काफी खराब है और 289 रिकॉर्ड की गई है इसके अलावा गुरुग्राम में थोड़ी राहत की खबर है जहां पर वायू गुर्वत्त सूंचकाग 271 दर्ज किया गया है पीरूट पोर्ट, मार्केट टाइम्स, टीवी ओ कि अरते ही जहाँ 520 वोर्ट